तो चलो बच्चों इस वाले क्वेश्चन को हम लोग करते हैं, देखते हैं बेसिकली इसमें क्या है। तो ये कहते हैं इसमें कि radius of the orbit of a satellite, एक सेटेलाइट है उसकी रेडी रेडियस जो है, radius of the orbit of the satellite निकालना है, जिसका angular speed equal to angular speed of a earth rotation, मतलब उस सेटेलाइट का angular speed अर्थ के रोटेशन के इक्वल है। तो जो पार्ट ए है, पहले प्रॉब्लम को समझना है, ये प्रॉब्लम बहुत अच्छे होते हैं और रटना नहीं हमें, बेसिकली हमें समझना है कि हमें करना कैसे है, तो उस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर देखो ये जो है वो बेसिकली अर्थ है, तो अर्थ के अराउंड एक ये जो है वो सेटेलाइट बनाया हूँ और ये बनाया हूँ अर्थ, ठीक है। तो ये सेटेलाइट और अर्थ मैं आपके लिए बना दिया। तो यहाँ पर तुम देखोगे प्यारे बच्चों, हम्म, चलो, तो ओमेगा इन दोनों का सेम है। किसका किसका भाई ओमेगा सेम है बोलो? तो अर्थ का, अगर अर्थ यहाँ पर कोई पॉइंट है, ये सेटेलाइट पर कोई पॉइंट है, ये पॉइंट ए है, सेटेलाइट ऐसे जा रहा है और ये अपनी अर्थ है, दिस इज द अर्थ, और ये सेटेलाइट है, सेटेलाइट ऐसे घूम रहा है। तो किसी इंस्टेंट पॉइंट ए है तो अर्थ पर ये पॉइंट बी है, तो जब ये पॉइंट सी होगा सेटेलाइट पर तो ये अर्थ भी थोड़ी डी पॉइंट पे चली गई होगी, कोई ऑब्जर्वर एक्सिस स्पिन कर रही है, घूम रही है ओमेगा, तो अर्थ का ओमेगा वही है, अर्थ का ओमेगा वही है वो जो सेटेलाइट का ओमेगा है, समझ रहे? तो ये जो एंगल है थीटा वो इन दोनों के लिए सेम है, तो omega is equal to d theta upon d t, ठीक है। अब ये करते हैं, अगर ओमेगा सेम है, समझ रहे, ओमेगा दोनों का सेम है, तो टाइम पीरियड क्या होता है? टाइम पीरियड होता है टू पाई अपॉन ओमेगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर ओमेगा सेम है सेटेलाइट और अर्थ का रिवोल्यूशन का, तो टाइम पीरियड भी क्या होगा भाई? टाइम पीरियड भी सेम होगा। तो टाइम पीरियड सेटेलाइट का कितना होगा? 24 आवर, क्योंकि समझ रहे हो स्पिनिंग अपनी एक्सिस पर जो अर्थ है वो 24 आवर में एक रोटेशन पूरा कर, एक स्पिन जो है वो पूरा कर लेती है। तो यहाँ से तुम देखोगे तो 24 आवर्स जो है बेसिकली टाइम पीरियड ऑफ इस सेटेलाइट का है। तो अब जब टाइम पीरियड सेटेलाइट है तो ऑर्बिट का जो रेडियस है, ये रेडियस निकालना, ये वाली रेडियस हमें निकालना है, दिस रेडियस इज बहुत आसान है, केपलर्स लॉ यूज कर दो। तो केपलर्स लॉ क्या कहता है? तो केपलर्स लॉ जो है वो फार्मूला फर्स्ट केपलर्स लॉ क्या कहता है, T square is proportional to some constant, T square is proportional to radius की पावर क्यू, तो T square proportional to some constant R की पावर क्यू। तो मैं आपको बताया था इस कांस्टेंट की वैल्यू याद कर लेना, four pi square capital G M over R की पावर क्यू। इसका मतलब ये हुआ अगर आपको आर चाहिए तो आर, आर की क्यू की जो वैल्यू आ जाएगी यहाँ से वो आ जाएगी Capital M G M T square divided by four pi square. अब कुछ नहीं करना, यही अपना आर है और इसमें बेसिकली आपको वैल्यू रख देना है, ठीक है। तो यहाँ से जब आर की आर की पावर क्यू वैल्यू रखोगे तो जी क्या है भाई, जी है grade six point six seven into ten की पावर माइनस इलेवन, ठीक है। और mass of the earth, mass of earth आपको दिया होगा, इन्होंने दिया होगा ऊपर देखो, mass of the earth six into ten की पावर ट्वेंटी फोर, तो यह आ जाएगा सिक्स इंटू टेन की पावर ट्वेंटी फोर और divided by time period twenty four hour है, तो ट्वेंटी फोर आवर है तो ये सेकेंड में हमें निकालना है तो इतना, तो इसका पूरे का स्क्वायर चढ़ेगा भाई और डिवाइड कर दिया जाए फोर और pi is equal to three point one four का स्क्वायर। तो फाइनली जब इसमें सॉल्व करोगे तो जो रेडियस निकल के आता है वो आता है four thousand two hundred is equal to three hundred kilometre. आगे अभी पढ़ोगे तो ये वाली जो है उस इस टाइप के सेटेलाइट को हम जियो स्टेशनरी सेटेलाइट बोलते हैं। अभी आगे मैं पढ़ाऊंगा जीएसएस, ठीक है ना, किसी न किसी सवाल में ज़रूर आएगा। दूसरा ये कहते हैं कि if satellite is directly above the north pole at some instant, find the time taken to cover equatorial plane. तो इस सेटेलाइट को इक्वेटर तक जाने में कितना टाइम लगेगा। अब देखो ये क्या है, एक जियो स्टेशनरी सेटेलाइट है। पहले कहाँ था, पहले जो सेटेलाइट था वो ऐसे था। बी पार्ट इसका अगर हम लोग सॉल्व करें तो पहले जो सेटेलाइट था वो इस प्लेन में था, इक्व हाँ ये अपना इक्व इक्वेटर है और ये हॉरिजॉन्टल वाली लाइन है और ये वर्टिकल वाली लाइन है, ठीक है। तो ये पोल है और ये इक्वेटर है भाई, समझ में आया। तो अगर ये यहाँ पे अर्थ थी, ये जो है अपनी अर्थ थी और सेटेलाइट इक्वेटोरियल प्लेन में होता है, जो जी जी एस एस सेटेलाइट होता है। अभी आपको घबराना नहीं, ये सब आगे आएगा। तो यहाँ पर सेटेलाइट था कभी टी, ठीक है, तो इसको यहाँ पॉइंट ए से पॉइंट बी तक जाने में, यहाँ तक, यहाँ तक जाने में कितना टाइम टी लगेगा, इस टाइम की वैल्यू हमें निकालना है। तो इस सेटेलाइट को एक चक्कर लगाने में कितना टाइम लग रहा है, ट्वेंटी फोर आवर। तो स्मॉल टी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टी बाई फोर, मतलब ट्वेंटी फोर बाई फोर, मतलब ये आ जाएगा सिक्स आवर। तो एक क्वार्टर कवर करने में पोल से इक्वेटर तक जाने में सिक्स आवर लग जाएगा। तो आई होप कि ये समझ में आ गया होगा आपको। Thanks for watching this video.